आज की तारीख में muslim समाज आखिर दहशत में क्यों है? मैं समझता हूं muslim समाज के लोग भी इस बात पर विचार करते होंगे और जो भी संवेदनशील लोग हैं, ईमानदारी से देशभक्त लोग हैं, सुधारवादी लोग हैं, सामाजिक कार्यकर्ता हैं, राजनीतिक ईमानदार राजनीतिज्ञ हैं, उनको भी इस बात पर सोचना चाहिए कि देश का muslim समाज आज दहशत में क्यों है। अभी पाकिस्तान में हमला हुआ, ओ सॉरी, अभी कश्मीर में हमला हुआ, उसमें चार muslim समाज के सैनिक शहीद हुए। हालांकि उस पर चर्चा भी चली कि इसको सांप्रदायिक रूप नहीं दिया जाए, पर क्यों नहीं दिया जाए, क्यों नहीं कहा जाए? अगर हिंदुओं की बात करते हैं आप और muslim समाज के लोग अगर शहीद हुए हैं, देश के लिए उन्होंने जान दी है, तो क्या वो देशभक्त नहीं है? और केवल यही नहीं, पीछे भी अगर आप देखें, अब्दुल हमीद जी को देखें, हमारे जो पूर्व राष्ट्रपति रहे एबीजे एपीजे अब्दुल कलाम साहब को देखें, ये सभी देशभक्त रहे हैं। लेकिन उस सबके बावजूद भी आज muslim समाज इतनी दहशत में क्यों है? मैं समझता हूं muslim समाज को इस विषय पर जरूर आकलन करना पड़ेगा, क्योंकि भाजपा सरकार इसने तो पूरी तरह से ठान लिया है कि muslim समाज के जो रोजगार हैं उस रोजगार को पूरी तरह से खत्म कर दिया जाए और ये बिल्कुल यहां भिखारी बनकर रहे, और जिससे वो और भी बुरी हालत में और भी बदतर हालत में चला जाएगा। तो दहशत में है क्योंकि उसका रोजगार छिन रहा है, दहशत में है कि उसके जो पर्सनल मामले हैं, पर्सनल लॉ है, उसमें दखलंदाजी की जा रही है, दहशत में है कि उनके बच्चों को बेगुनाह होते हुए उठाकर जेलों में बंद कर दिया जाता है। वो दहशत में है कि कभी भी उन्हें कहीं भी सांप्रदायिक दंगों की आड़ में, आग में झोंक दिया जाएगा और उनका कत्लेआम कर दिया जाएगा। मेरा यहां muslim समाज से भी थोड़ा सा कहना है कि muslim समाज के भाइयों, आप भी सोचें कि कैसी सरकार आपको चाहिए। आप भी सोचें कि क्यों ना आप अपने अंदर से जो अच्छे लोग हैं, जो ईमानदार लोग हैं, जो समाज के लिए काम करने वाले, मरने मिटने वाले लोग हैं, उनको आप आगे लाएं और सत्ता में भागीदारी लें। अगर ये नहीं हुआ तो जो हालत चल रहे हैं, जो भाजपा सरकार है, ये कल और भी बुरे हालात आपके और हमारे सामने पैदा कर देगी। तो हमें इस दहशत से बाहर निकलना है। और मेरा कहना, एक चीज और muslim समाज से कहना चाहूंगा, जो नेता, जो पार्टियां आपको गुमराह करती हैं, आपसे झूठे वादे करती हैं, आपको सब्ज बाग दिखाती हैं, उनसे भी आपको सावधान रहना पड़ेगा। और ये आपको सोचना पड़ेगा कि कौन नेता, कौन व्यक्ति, कौन पार्टी ईमानदारी से जो सच है आपके सामने लड़ रख रही है, और कौन पार्टी, कौन नेता पूरी ईमानदारी और पूरी ताकत के साथ आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर आपकी लड़ाई लड़ने के लिए तैयार है। अगर ऐसा नहीं किया आपने और आने वाले समय में आपने बिना सोचे समझे ही वोट दी या राजनीति में आपने अपनी हिस्सेदारी ढंग से सुनिश्चित नहीं की, तो निश्चित रूप से आने वाला समय और भी बदतर होगा। तो फिर निवेदन करता हूं कि अच्छे लोगों को जानो, पहचानो और उनका साथ दो और पूरी मेहनत और पूरी ईमानदारी के साथ आने वाले समय में अपनी तरक्की के लिए काम करो, राजनीति में अपनी हिस्सेदारी सुनिश्चित करो।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।